दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी लोग का मेरे चैनल टेकनिकल कृषी में प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकॉन को दबाएं चैनल के वीडियो पे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें दोस्तों आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो ह जल्स जामाइं कर रहे हैं ठीक है वीडियो में तो सब कुछ अच्छा लगता है किल्ग हुख किसान के पॉस्टिव पॉइंट्स है तो यह वीडियो थोड़ा लंबा होगा तो प्रीस को आखरी तक देखें विसके बाद भी मैं इस पर वीडियो और भी डालूगा तो पहले तो इस पर बात करते हैं कि इसके पॉस्टिव पॉइंट्स क्या है तो पॉस्टिव पॉइंट्स है तो पॉस्टिव पॉइंट्स सा हो गया या सीडले स्कुम्बर हो गया वो भी आप इसमें कर सकते हो इसके बाद इसमें ज्यादा रोग नहीं लगते हैं अगर आपने सौधानी बर्ती बेमौसम इसमें उपज हो सकती है जलरी उपजाती है अगर आम तोर पे बाहर 65 दिन में कोई फल है उसकी तोड़ाई आप लेकिन फाइदों के अलावा हमें इसके नुकसान भी देखने कि इसके नुकसान क्या है तो इस चीजों के बारे में भी हम डिसकस करेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें जो आमदनी होती है उसका क्या प्रॉस्पेक्ट है तो अगर आप साल बर प्रोड़क्शन ले रहे हैं तो आपको निसंदे अच्छी आमदनी होगी लेकिन इसके प्रोड़क्ट का कोई अलग दाम नहीं है अलग दाम का मतलब है कि जो आपके अगरम टमाठर का उधारा ले तो जो खुले खेत में टमाठर हो रहा है और जो पॉलिए टमाठर हो रहा है दोनों एक ही चीज है और इसमें मैं आपको एक चीज और बता दूँ की जो open field में varieties हो रही है वो सारी की सारी वराइटी पॉलि हॉस के अंदर हो सकती है जिनका अनुमान सतर प्रतिशत है महानिन सतर प्रतिशत वरायटी open field और पॉलि हाउस दोनों में हो सकती है सिर्प 30% ऐसी हैं जैसे की कलर्ड कैप्सकम हो गया और अपना डिकज़वान का मल्टी स्टार खीरा हो गया ये ऐसी वराइटीज है या मस्क मेलन हो गया जो पॉलि हाउस के अंदर ही हो सकती है वो उपन फील्ड में नहीं होती है तो ये एक थोड़ा पॉली हॉउस का फाइदा हो जाता है इसके लाओ जो फ्लावर्स हैं लाइक कारनेशन हो गया जर्बेरा हो गया ये सारे पॉली हॉउस के अंदर होते हैं तो ये एक इसका फाइदा है लेकिन अगर हम मार्केट के प्रॉस्पेक्ट से देखें तो मार्केट में आपके अच्छे प्रोड़क्ट की कीमत है और दूसरी मार्केट में सबसे बड़ी बात है आमद की यदि आप पूर्ती मार्केट में माल ज़्यादा आया हुआ है तो अगर आपका प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी का है, तो हमेशा उसका दाम गिरेगा, यदि मार्केट में माल कम आया हुआ है, तो अगर आपका प्रोडक्ट थोड़ी सी दभी क्वालिटी का है, तो आपको अच्छा दाम मिलेगा, और यह बात Polly House के उपर भी लावू ह तो अगर हम यह कहें कि नहीं हर जगा यह पॉरा करना जरूरी है अब आते हैं इसकी प्राइस पे यानि कि यह लागत पे एक poly house को normal viable जिसको हम बोलते हैं कि जिससे हमार return अच्छा है उस poly house को लगाने की लागत लगबग 25 लाग रुपए है अब इसमें आप loan भी कराते हैं कुछ अपनी पूंजी भी लगाते हैं अगर आप loan कराते हैं तो आपको फिर इसमें ब्यास देना होता है तो इसको लगाने की लागत किसान भाईयों बहुत है लेकिन जो इसका return बोला जाता है कि नहीं आप एक साल में 10 लाग कमा सकते हैं तो ऐसा नहीं है मैं आपके साथ actual seat अगले वीडियो में शेयर करूंगा poly house की project की तो उस actual seat में मैं आपको calculate करके बताऊंगा कि poly house की project report कैसे बनाते हैं और कैसे आप इतना return नहीं ले सकते हैं या ले सकते हैं दोनों चीज़ों पर हम बात करेंगे क्योंकि आप poly house से तभी फाइदा ले सकते हैं जब मार्केट में open field की फसल ना रही हो क्योंकि जब open field की फसल आएगी तो उसकी आमच जादा होगी आप पूरती जादा होगी market में तब आपके poly house की फसल के आपको अच्छे दाम नहीं मिलेंगे नॉर्मल भी लेंगे और या अगर दाम गिर गए है तो गिरे वे दाम मिलेंगे जैसा की टमाटर की फसलों में होता है और दूसरी बात poly house में अगर आप यह सोचने की साल बर फसल ली जा सकती है तो यह गलत है poly house में सिर्फ 8 महीने फसल होती है जैसे जैसे गर्मी पड़ती है उसके poly house के अंदर जो पेंड होते हैं क्योंकि जो poly house को पर आपने एक white sheet देखे होगी जिसको हम cladding material बोलते हैं वो हमेशा temperature को poly house के अंदर maintain रखता है जिसे की favorable condition plant के लिए बनी रहे हैं अब आते हैं इस पे एक और बात करते हैं कि इसमें कोई रोग नहीं लगता है देखे इस बात पे मैं यह कहूँगा कि यह आदी बात सही है आदी बात जूट है जो आपके बाहर बीमारी रग रही open field में वो आपके poly house के अंदर भी लगती है आपको उतना ही दवा का treatment करना है अगर कोई fungus आईए तो आपको fungicide डालना है कोई कीड़ा आया हुआ है तो insecticide डालना या ferryman trap लगाने है तो यह सारी चीजे होती है अगर आप क्या बोलते है double door poly house पर system होता है माने आप एक दरवाजा खोलेंगे तब आप अंदर जाएंगे और main आपको poly house के अंदर जाने के लिए अगर हम जुल्जा का example है तो अगर open field में खुले खेट में अगर कोई फसल हो रही है तो अगर जुल्जा उसको 15 दिन में या 10 दिन में बरबाद कर रहा है तो poly house के अंदर वो उसको 2 दिन में बरबाद कर रहा है क्योंकि poly house के अंदर इतनी favorable conditions होती है कि रोग को फैले में जरा भी देर नहीं लगती है बहुत ही जल्दी रोग फैलता है अब एक और prospect पर बात करते हैं वो है market जो की इसका सबसे बड़ा prospect है अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम फूलों की खेटी करेंगे तो फूलों में ज़्यादा कमाई है तो ये बात बिल्कुल सही है लेकिन यदि आपके पास उस चीज का market अवेलबल नहीं है पॉली हाउस के लिए आप सीदे सीदे एक concept जान ले कि पॉली हाउस में उसी चीज की खेटी करें जिसका आपके आस पास market अवेलबल है यदि आपके आस पास market अवेलबल नहीं है उस चीज का जैसे कि आपने उसमें लगा दिया कारनेशन और जर्बेरा फ्लावर लेकिन आपके पास आस पास कोई फूल मंडी ही नहीं है तो प्रोड़क्त तो आपका बिल्कुल महंगा है लेकिन जब मंडी नहीं है मार्केट ही नहीं है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है और यही हल अगर आपने उसमें लगा दिया प्रचला सीडलेस को कुमबर लगा दिया या फिर आपने उसमें लगा दिया अपना कलर कैप्स कम लगा दिया या फिर आप उसमें और कोई फसल करें अब आते हैं इसकी तकनीकी पे देखें पॉली हाउस की कोई बहुत ही रॉकेट साइंस वाली तकनीकी नहीं है मैं आपको बताया देता हूँ पॉली हाउस एक कवर्ड स्ट्रक्चर होता है जो क्लैडिंग मटीरियल वाइड कलर की शीट से डखा होता है इस क्लैडिंग मटीरियल का काम होता है अंदर टंप्रेचर को कंट्रोल रखना और उपर इसमें वेंटीलेशन होता है जिक्सौ के आकार का इसके बाद इसमें उपर इसलिए जल्दी निकलाती है road paint दिखाते हैं जिसे की जल्दी जो भी उसका फल है वो जल्दी आने लगता है जो भी उसके full है वो जल्दी आने लगते हैं और आपको बढ़िया प्रोडक्शन मिलता है अब बात करते हैं इससे मिलने marketing नहीं कर पा रहे हैं तो आप ये जान लीजे कि आप पॉली हाउस से profit नहीं कमा पाएंगे आप हमेशा पॉली हाउस में घाटे में ही रहेंगे आपको कई सारी ऐसी news मिलेंगी कि क्या बोलते हैं पॉली हाउस लगाए इनोंने और नहीं चले और दूसरा पॉली हाउस का एक बहुत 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 रहता है जो आपको कोई भी नहीं बताएगा वह यह है कि चूंकि यह कवर्ड स्ट्रक्चर रहता है अंदर हमेशा चाया रहती है इसलिए इसमें सूच मिक्रमी जिने हम निमेटोड कहते हैं वह उनका खत्रा बहुत रहता है और निमेटोड का कोई भी उप्यार अवेलबल नहीं यदि एक बार यह आपकी मिक्ती में आ गया तो यह खतम नहीं ह गॉनन की पूजेक्स रिप और उस पूजिक्स रिपोर्ट पर term discussion भी करूँगा सारी एक एक find को बताओं का। कैसे कैल्कुलेट किया जाता है कैसे आप दे सकते हैं तो क। प्रीज को शेर करीए अगर आप ककोई Plasal तो कमेंट करें विजिए देखने के लिए आपका बहु झाल झाल